Hello friends, welcome to EduCart Classes. मेरा नाम है आतिफ और आज हम लोग Sample Paper का अगला क्वेश्चन देखेंगे फिजिक्स का, क्वेश्चन नंबर 36। कह रहा है a person is unable to see object distinctly placed within 75 centimetre from his eyes. कह रहा है कि एक पर्सन है जिसको 75 सेंटीमीटर के अंदर रखी हुई चीज़ साफ-साफ नहीं दिखती, ठीक है। फिर क्या कह रहा है ए में, name the defect of the vision the person suffering from. उस डिफेक्ट का नाम बताइए जिससे पर्सन सफ़र कर रहा है। बी में क्या कह रहा है, list its two possible causes, इसके दो प्रमुख कारण बताएँ। सी में कह रहा है calculate the power of the lens needed to correct his defect, assume that the near point for the normal eye is 25 centimetre. कह रहा है कि इसको करेक्ट करने के लिए कौन सा लेंस इस्तेमाल करना पड़ेगा, उसका पावर क्या होगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर ए में क्या कह रहा है, name the defect of vision of the person, vision the person suffering from. तो जब उस, जब किसी भी पर्सन को नज़दीक की कोई चीज़ साफ-साफ नहीं दिखती है तो उस डिजीज़ का नाम क्या होता है, हाइपरमेट्रोपिया और long sightedness. The person is suffering from hypermetropia और लॉन्ग साइटेडनेस, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बी में कह रहा है list its two possible causes. तो हाइपरमेट्रोपिया में क्या होता है, जैसे देखिए ये मैंने आई बनाया है, ये नियरर पॉइंट होता है नॉर्मल आई के लिए। तो जब नियर पॉइंट में नॉर्मल आई के रहता है तो रेज आती हैं, ये कन्वर्ज होती है रेटिना पर। पर हाइपरमेट्रोपी, हाइपरमेट्रोपिया से सफ़र कर रहे पर्सन के लिए ये इमेज पीछे बन जाता है रेटिना के। और तो ऐसे पर्सन के लिए जो नॉर्मल मतलब नियरर पॉइंट होता है वो थोड़ा दूर होता है नॉर्मल आई के मुकाबले, वो थोड़ा दूर होता है। जैसे यहाँ एन है, यहाँ रहेगा ऑब्जेक्ट, तब इसका इमेज रेटिना पे बनेगा। इसके पॉसिबल दो कारण हैं, क्या है, एक तो जो आई लेंस है, the focal length of eye lens is too long, जो फोकल लेंथ आई लेंस का वो ज़्यादा हो जाता है, जिसकी वजह से इमेज पीछे बनता है। एक तो ये कारण हो गया। दूसरा क्या कारण है, आई बॉल ही छोटा हो जाएगा, है ना। आई बॉल का नॉर्मल साइज होगा मान लीजिए यहाँ तक, आई बॉल छोटा हो गया तो इमेज तो वहीं पर बन रहा था, तो आई बॉल छोटा हो गया तो इमेज पीछे बनने लगा, रेटिना पे नहीं बन रहा है। तो ये दो प्रमुख कारण हो गए। अब क्वेश्चन नंबर सी में कह रहा है calculate the power of the lens needed to correct his defect, assume that the near point for the normal eye is 25 centimetre. ठीक है, अब हमको करेक्ट करना है इसको लेंस का इस्तेमाल करके, कौन सा लेंस इस्तेमाल होगा और उसका पावर क्या होगा। तो देखिए ये फिगर है नॉर्मल आई का, ये मेरा नॉर्मल आई है, ठीक है, ये आई लेंस है, ये रेटिना है, ये नियरर पॉइंट है नॉर्मल आई के लिए जो कि है 25 सेंटीमीटर। तो नॉर्मल आई क्या होता है, यहाँ से रेज निकलती हैं और कन्वर्ज होती है रेटिना पर, ठीक है। पर हाइपरमेट्रोपिक आई के लिए क्या होता है कि अगर हम इस पॉइंट पे रखते हैं, नियरर पॉइंट पे, ऑब्जेक्ट को, तो वो इमेज पीछे बनता है। उसके लिए जो नियरर पॉइंट होता है हाइपरमेट्रिक आई के लिए वो थोड़ा और दूर होता है एन डैश, ठीक है, जो कि इस केस में 75 सेंटीमीटर दिया हुआ है। यहाँ से एन डैश से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है वो 75 सेंटीमीटर है। हमको इसको करेक्ट करना है, यानी कि हमको नियरर पॉइंट नॉर्मल आई के लिए जो होता है और आई के बीच में एक कॉन्वेक्स लेंस रखना पड़ेगा, क्योंकि हम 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 कन्वर्ज करना चाहते हैं रेस को और हमें उसका पावर बताना है। तो हमने नियरर पॉइंट और आई के बीच में एक कॉन्वेक्स लेंस लगा दिया। अब ये क्या करता है, पहले जो अगर नियरर पॉइंट से जो रेज निकलती वो पीछे बनती, तो यहाँ जो रेज निकल रही हैं, जो हमने एक आर्टिफिशियल लेंस लगाया आगे में कॉन्वेक्स लेंस, ये क्या करती है, यहाँ से रेज निकलती है फोकस होते हुए, तो ये इस रे ऑफ लाइट को पैरेलल कर देता है, पैरेलल कर देता है, फिर ये आई लेंस पे पड़ती है तो वापस रेटिना पे कन्वर्ज हो जाती है। इस तरह से होता है काम। तो हम जो लेंस लगाना चाह रहे हैं उसका फोकल लेंथ निकालना है, तो हम ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कितना एज्यूम कर रहे हैं, क्वेश्चन में कहा है 25 सेंटीमीटर, यानी कि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हमको इस केस में u is equals to minus twenty five centimetre लेना होगा। ये आप समझ रहे हैं साइन कन्वेंशन, मैंने पिछले वीडियो में पूरा बताया है, ठीक है। और जब तब ये हम ऐसा करते हैं तो ये इमेज यहाँ से रेज ऐसे जाती है, फिर आई लेंस पे पड़ के यहाँ पर कन्वर्ज होती है। तो जब हम ऐसा सेटअप करते हैं तो पाते हैं कि जो इस लेंस, आर्टिफिशियल लेंस द्वारा जो इमेज बनता है वो वर्चुअल होता है। कैसे? यहाँ से रेज जा रही थी, वो इसको ऐसे अलाइन कर देता है। ये आगे तो इसके, अगर ये आई लेंस नहीं रहता तो ये आगे कभी नहीं मिलती, लेकिन ये पीछे जब हम इसको मिलाते हैं डॉटेड डॉटेड लाइन से, तो ये एन डैश पे मिलता है। और एन डैश क्या है? हाइपरमेट्रिक हाइपरमेट्रिक आई के लिए नियरर पॉइंट है, वहाँ पे ये जाके मिलता है। यानी कि इस लेंस के लिए जो इमेज डिस्टेंस हो जाता है वो कितना हो जाता है, माइनस पचहत्तर सेंटीमीटर, ठीक है। तो यू हमें पता है minus twenty five centimetre, V हमें पता है माइनस सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर। हमें एफ निकालना है कि इस लेंस का फोकल लेंथ क्या होगा, तभी तो हम, हमें पावर पता चलेगा। तो using lens formula, using lens formula one by F is equals to one by V minus one by U. This implies that one by F is equals to V का वैल्यू रखा माइनस सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर, तो ये बन जाएगा minus one by seventy five, फिर माइनस था माइनस दिया, फिर यू का वैल्यू रखा माइनस ट्वेंटी फाइव, तो ये क्या बन जाएगा अंदर में ब्रैकेट के minus one by twenty five, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, one by F is equals to minus one by seventy five minus minus plus one by twenty five, this implies that one by F is equals to नीचे में एलसीएम आएगा सेवेंटी फाइव, और सेवेंटी फाइव से सेवेंटी फाइव वन टाइम्स में जाएगा तो ऊपर बन जाएगा माइनस वन, फिर प्लस था प्लस दिया, ट्वेंटी फाइव से सेवेंटी फाइव थ्री टाइम्स में जाएगा तो ऊपर बन जाएगा प्लस थ्री, ठीक है। और आगे क्या होगा देखिए, तो one by F is equals to क्या हो जाएगा, three plus minus minus one plus three two हो जाएगा, टू बाई सेवेंटी फाइव, ठीक है।
This implies that F is equals to क्या हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई, ये ऊपर मल्टीप्लाई होगा, ये ऊपर ऊपर नीचे मल्टीप्लाई होगा, तो एफ बराबर क्या मिलेगा, सेवेंटी फाइव बाई टू सेंटीमीटर। ये सारे मेजरमेंट हमारे सेंटीमीटर में थे, तो एफ भी सेंटीमीटर में होगा। हमें इसे मीटर में बदलना है, ऐसा यूनिट में बदलना है, तो हम इसे हंड्रेड से डिवाइड करेंगे, तो हमने यहाँ पर हंड्रेड से डिवाइड कर दिया, ठीक है। अब पावर का फॉर्मूला क्या होता है, power is equals to one by F होता है, तो वन बाई एफ क्या था, सेवेंटी फाइव बाई टू हंड्रेड, ठीक है। ये तो ऊपर चला जाएगा टू हंड्रेड, तो पावर बराबर हो जाएगा two hundred divided by seventy five. तो जब इसका डिवीज़न परफॉर्म करते हैं तो हमारे पास आता है value plus two point six seven dioptre. ये है पावर उस कॉन्वेक्स लेंस का जो हम इस केस में हाइपरमेट्रिक आई के विज़न को करेक्ट करने के लिए यूज़ कर रहे हैं। ये था दोस्तों वीडियो सॉल्यूशन। अगर ये आपको क्वेश्चन समझ में आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और जो भी ज़रूरतमंद दोस्त हैं आपके उनके साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल EduCart Classes को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हम लगातार sample paper के क्वेश्चंस पे सॉल्यूशंस बनाते जा रहे हैं। आगे भी हमारे सॉल्यूशंस आएंगे केमिस्ट्री पे, मैं केमिस्ट्री पे बनाऊंगा और फर्दर जो सेट्स आएंगे हम उनके सॉल्यूशन बनाएंगे। Thank you so much.